आर के रसोई में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे अचारी बैगन आलू तो इसके लिए आदक लोग बैगन ले लिए हैं और आदक लोग से कुछ कम आलू हैं इनके हम पीसिस बना लेंगे एक चम्मच साबुद दनिया एक चम्मच सौफ मसाले पाउडर में हैं एक चम्मच हल्दी पाउडर एक चम्मच कुटी लाल मिर्ची और एक चम्मच नमा मसाले पेस्ट में हैं आदा चम्मच अधरक का पेस्ट आदा चम्मच लैसून का पेस्ट और चौकने में जाएगा आदे चमच राई हैं आदे चमच जीरा थोड़े कलोंजी के दाने और थोड़े मेथी दाने तो सबसे पहले हम मसाले तेयार कर लेंगे सौंफ और धनिये को दरेरा दर कूट लेंगे प्रश कर लेंगे इसको फलका सा तो बैगा नालू के भी पीसिस बना लिये हैं अब एक नीबू भी डलेगा और ये आमचूर पाउडर भी डलेगा तो एक चमच आमचूर पाउडर ले लिया है धनिया सौंफ भी हमने कोटली है तो एक पतीले में तेल गरम करेंगे तेल गरम हो चुका है तो इसमें राई, मेती दाना तो फिर आल्यों को भी डाई देंगे आली थोड़ा प्राई करेंगे पोड़े पांच मिनित के लिए हरकासा इसमें खलर आने देंगे चलाते इसमें प्राई करते रहेंगे आलू फ्राई हो चुके हैं तो लैसोन अद्रग का पेस्ट भी आट कर देंगे दो मिनिट इनको भी भून देंगे तो लैसोन अद्रग का पेस्ट भी बन चुका है अब इसमें बैगान आट कर देंगे इनको भी दो मिनिट ट्राई करेंगे तो बैगानों को भी दो मिनिट हो चुको हैं आप इसमें मसाले पाउडर एट कर देंगे और कुटे हुए मसाले भी आट कर देंगे मिक्स करेंगे अब थोड़ा सा पाणी आट कर देंगे जादा निकरना है थोड़ा से ही अब पाउडर एट कर देंगे और निवु भी आट कर देंगे और इसा चला देंगे अचारी बैगा नालू तयार हैं अब इसा женщ唱 कर लेंगे लीजी तयार है अचारी बैगा नालू ये खाने में बिल्कुल अचार जैसे लगते है तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू